Rakhi Sawant एक बार फिर से खबरों में छा गई हैं। adil khan durrani और राखी सावंत के बीच का विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। दोनों एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाते रहते हैं। उनके एक्स हस्बैंड adil khan durrani का उन पर अश्लील वीडियो लीक करने का आरोप लगाया। आदिल ने राखी के खिलाफ प्राइवेट वीडियो लीक करने का आरोप लगाते हुए एफआईआर दर्ज कराई थी। हालांकि इससे बचने के लिए राखी ने बॉम्बे हाई कोर्ट में याचिका दायर की थी, जो खारिज हो गई। अब एक्ट्रेस ने सुप्रीम कोर्ट का रुख लिया है। इस केस की सुनवाई आने वाली 22 अप्रैल यानी सोमवार को होगी। आदिल ने अपनी एक्स वाइफ राखी पर उनकी प्राइवेट वीडियो लीक करने के आरोप लगाए थे और इस मामले में एफआईआर भी दर्ज करवाई थी, लेकिन राखी ने भी दाव खेलते हुए बॉम्बे हाई कोर्ट में याचिका दर्ज की है, लेकिन वो खारिज कर दी गई। अब एक्ट्रेस ने गिरफ्तारी से बचने के लिए सुप्रीम कोर्ट का रुख किया है। इस मामले में आने वाले दिन यानी 22 अप्रैल को सुनवाई होनी है। देखने वाली बात होगी कि इस बार किसके हक में फैसला आता है। आपको बता दें कि राखी सावंत के सर पर गिरफ्तारी की तलवार भी लटक गई है। उन पर कई गंभीर आरोप लगे हैं जिनमें वो फंस गई हैं। भारतीय दंड संहिता की धारा 500 के तहत उन पर मानहानि करने, धारा 34 के तहत अपराध के इरादे में साझेदार होने के आरोप लगे हैं। उन पर सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम की धारा सड़सठ ए के तहत मामला दर्ज किया गया था। राखी पर एफआईआर के आरोप में लगाए गए हैं कि उन्होंने टीवी टॉक शो में अपने एक्स पति आदिल का प्राइवेट वीडियो प्ले किया। हद तो तब हो गई जब उन्होंने इसे व्हाट्सएप पर शेयर किया। राखी ने अपनी सफाई में ये कहा कि वो वीडियो बहुत धुंधला है और इसकी क्वालिटी बहुत गंदी है। पुलिस के इन आरोपों पर राखी सावंत के वकील ने दलील दी कि वो कई बीमारियों से पीड़ित है, उन्हें ऑपरेशन कराना पड़ सकता है। वैसे वो इस मामले की जांच पड़ताल में सहयोग करने के लिए तैयार थी, लेकिन हिरासत में लेकर पूछताछ करने की कोई जरूरत नहीं थी। राखी ने निचली अदालत और हाई कोर्ट में भी ये तर्क दिया था कि वो वीडियो 5 साल पुराना था और बेहद धुंधला वीडियो था। उन्होंने कहा कि ये खराब क्वालिटी का था और वीडियो में कुछ भी नहीं देखा जा सकता है। अभियोजक ने राखी के इन तर्कों के विरोध में कहा कि उससे हिरासत में पूछताछ जरूरी थी, क्योंकि राखी सावंत ने ये दावा करते हुए अपना फोन सरेंडर करने से इनकार कर दिया कि वो सेलिब्रिटी है। बात करें राखी और आदिल के रिलेशन की, तो दोनों ने गुपचुप शादी की थी, लेकिन उनका ये रिश्ता लंबे टाइम तक टिक नहीं पाया था। अब आदिल ने दूसरी शादी कर ली है। उनकी पत्नी सोमी खान है। आदिल और सोमी हैप्पी मैरिड लाइफ जी रहे हैं। दोनों अक्सर इंस्टा पर अपने लवी डवी फोटोज डालते रहते हैं। वहीं राखी इन दिनों विदेश में है, वो मुंबई में नहीं है। आदिल राखी की राहें चाहे जुदा हो गई हों, लेकिन एक दूसरे पर वो आज भी कमेंट करने से बिल्कुल भी बाज नहीं आते हैं। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी इस रिपोर्ट पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी जानकारी आप तक हम और पहुंचाते रहें।